Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं class 10th Hindi की वर्कशीट नंबर 34 यानी कि 34 को। आज की वर्कशीट बेहद आसान है, बहुत मज़ेदार है। आज की वर्कशीट में हम समझने की कोशिश करेंगे कि संस्मरण क्या होता है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी द्वारा रचित पाठ नंबर 13 है, उसका गद्यांश हमें दिया गया है, एक अंश हमें दिया गया है, उसके बाद चार आसान से प्रश्न दिए गए जिनको हम हल करेंगे। चलिए हम शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट यानी कार्यपत्रक संख्या चौंतीस थर्टी फोर है। हमारा विषय हिंदी है, जिसमें मानवीय करुणा की दिव्य चमक, ये हमारा अध्याय पाठ रहेगा और आज की दिनांक है 21 सितंबर 2020। ये संदर्भ हमें जो गद्यांश दिया गया है वो दिया गया है पाठ नंबर 13 से और मानवीय करुणा की दिव्य चमक ये हमारा अध्याय पाठ है, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना द्वारा रचित है, क्षितिज भाग 2 से लिया गया। चलिए हम गद्यांश को पढ़ते हैं और इसको समझने का प्रयास करते हैं, उसके बाद प्रश्नोत्तर को हल करेंगे। बहुत आसान सा हमारा आज का गद्यांश। बच्चों, मानवीय करुणा की दिव्य चमक पाठ सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी द्वारा लिखित एक संस्मरण है। क्या है ये? संस्मरण है। अब संस्मरण क्या होता है? संस्मरण स्मृति अथवा स्मृति अथवा याददाश्त पर आधारित लेखन होता है, यानी कि हम याद करके कुछ लिखते हैं। जैसे मान लीजिए कि अब आप स्कूल के बारे में कुछ लिखना चाह रहे हो, काफ़ी दिनों से नहीं गए हो, तो वो क्या संस्मरण होगा, यानी कि स्मृति अथवा याददाश्त पर आधारित लेखन होता है जिसमें लेखक अपनी स्मृतियों यानी कि यादों के आधार पर किसी व्यक्ति या घटना का वर्णन करता है। ओके, जैसे आप अगर स्कूल के बारे में कुछ बताओगे या आप बचपन के बारे में लिखोगे तो वो आपका संस्मरण होगा। इसके माध्यम से वह व्यक्ति या घटना हम का हमारे सामने एक चित्र की भांति साकार कर देता है, यानी कि साकार हो जाती है। कोई भी घटना हो वो ऐसा लगेगा जैसे हमारे सामने चित्र खींचा जा रहा हो, तो उसे हम बोलते हैं संस्मरण। इस पाठ में लेखक ने बताया कि फादर कामिल बुल्के बेल्जियम के रेम्स चैपल शहर है, काफ़ी बड़ा शहर है रेम्स चैपल, वहाँ से एक ईसाई धर्म प्रचारक के रूप में भारत आए थे। किस रूप में आए थे? ईसाई धर्म प्रचारक के रूप में। और कहाँ से थे वो? बेल्जियम से थे। किंतु उन्होंने इस देश को अपनी कर्मभूमि बनाई, यानी कि वहाँ यहाँ आने के बाद वो यहीं के होके रह गए, यहीं के होकर के वो रह जाते हैं। और फादर कामिल बुल्के ने हिंदी भाषा के विकास, प्रचार प्रसार में भी बहुत बड़ा योगदान दिया था। हिंदी भाषा को समृद्ध करने के लिए उनके द्वारा लिखे गए शब्दकोश का बड़ा योगदान रहा था। उस समय में बहुत महत्वपूर्ण था उनका योगदान। इस पाठ में लेखक ने उन्हीं फादर बुल्के के स्वभाव और व्यवहार का वर्णन करते हुए उन्हें मानवीय करुणा की दिव्य चमक कहा है। लेखक का मानना है कि जब तक राम कथा है, इस विदेशी साधु को हमेशा याद किया जाएगा। उन्हें हिंदी भाषा और बोलियों के अगाध प्रेम का उदाहरण माना जाएगा। तो ये था हमारा आसान सा गद्यांश जिसमें हमने फादर कामिल बुल्के के बारे में जाना और हमने जाना कि संस्मरण क्या होते हैं। चलिए हम प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ते हैं, प्रश्नोत्तर की बात करते हैं। तो हमें जो चार आसान से प्रश्नोत्तर दिए गए हैं, पहला जो प्रश्न हमारा दिया गया, क्वेश्चन दिया गया कि संस्मरण से आप क्या समझते हैं।
संस्मरण स्मृति अथवा याददाश्त पर आधारित लेखन होता है। ओके, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, फादर कामिल बुल्के कौन थे, उनके भारत आने का क्या उद्देश्य था? तो फादर कामिल बुल्के बेल्जियम के निवासी थे। उनका भारत आने का उद्देश्य था ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करना। तीसरा हमारा क्वेश्चन है, भारत में फादर कामिल बुल्के ने क्या योगदान दिया? तो भारत में फादर कामिल बुल्के ने हिंदी भाषा के विकास और प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। चौथा हमारा जो नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आज की वर्कशीट का, एक गतिविधि है। इसमें दिया गया हमें कि आपके जीवन में कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति आया होगा जिन्हें आप याद करके खुशी महसूस करते हैं, उनके बारे में अपने संस्मरण लिखिए। तो मैंने एक उदाहरण के तौर पर लिखा है, आपका संस्मरण अगर अलग है तो वो भी आप इस वर्कशीट में कर सकते हैं। तो मैंने अपने एक शिक्षक के बारे में लिखा है, ऐसा ही कुछ आप भी लिख सकते हैं। मेरे जीवन के प्रिय व्यक्तियों में से एक मेरे शिक्षक राधा कृष्णन जी रहे हैं। वह हमारे हिंदी के शिक्षक थे, हमें बड़े प्यार से पढ़ाते थे। उनके पढ़ाने का तरीका औरों से अलग था। उनका ध्यान सबसे कमज़ोर बच्चे पर सबसे अधिक होता था। उनकी कक्षा में जादू होता था, जितना सुन लिया जाए उतना आज भी याद है। जब वह नहीं आते थे तो ऐसा लगता था आज विद्यालय कुछ सुना सुना है। कैसे पढ़ना है, कैसे लिखना है और क्या लिखना है, वह सब कुछ हमने उन्हीं से सीखा है। वह हमें विद्यार्थी कम और अपने बच्चे ज़्यादा समझते थे। चेहरा देख करके पहचान लेते थे कि आज हम उदास हैं। अगर एक अंक भी कम आता था हमारा परीक्षा में तो हमसे ज़्यादा दुख उनको होता था। व्यक्तिगत संबंध रखते थे वो हमारे माता-पिता से, हमारे घर भी अक्सर आया करते थे। वह हमेशा याद रहेंगे। तो ये थी हमारी आज की आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ अच्छे समझ में आया होगा। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए और इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.